हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
दिल्ली के Sarvodaya coed senior secondary school IP extension Patparganj में इस वक्त हम लोग मौजूद हैं, जहां पर वैसे तो एग्जाम होने थे और यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं, लिस्ट भी कुछ इस तरह से लगी हुई है। स्कूल में हम लोग मौजूद हैं जिसे अब शेल्टर होम जो है वो बना दिया गया है। आनंद विहार पर जिस तरह से लोगों की जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं, जो दिहाड़ी मजदूर हैं, उनकी भारी भीड़ देखी गई थी, जिसके बाद उस भीड़ को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार लगातार लोगों से गुजारिश कर रही है कि आप दिल्ली को छोड़कर ना ना जाएं, दिल्ली में ही रहें और यहाँ पर उचित व्यवस्थाएं जो हैं वो आपके लिए मुहैया कराई जा रही हैं। उसी को देखते हुए दिल्ली के इस स्कूल में भी कुछ सुविधाएं जो हैं वो इस तरीके से अवेलेबल करवाई गई हैं लोगों के लिए। यहाँ पर शेल्टर होम्स में एक परिवार आपको यहाँ दिखेगा, छोटा सा बच्चा है, महिला है, आइए उनसे बात भी करते हैं। मैडम, आपको कहाँ जाना था, शेल्टर होम में कैसे आए हैं आप? आपका नाम सबसे पहले।
मनीषा। मैम हम रोड पे रह रहे थे इसलिए फिर मैं इधर आ गए। कुछ सुविधा नहीं थी, बच्चा छोटा है, भूखा रह रहा था, इसलिए मैं इधर आ गई।
जाना कहाँ था?
मैनपुरी।
मैनपुरी यूपी में।
हाँ जी।
दिल्ली में कहाँ रहते थे?
मोती नगर।
दिल्ली में आप मोती नगर में रहते थे, किसके पास रहते थे? क्या ऐसी मजबूरी हुई कि दिल्ली छोड़ना पड़ा आपको?
किराएदार हम लोग भाई किराए पर रह रहे हैं।
तो मकान मालिक ने क्या बोला कि घर छोड़ के जाओ?
मकान मालिक किराए मांग रहे थे ना, इसलिए फिर मैं चल गई गाँव। मैंने बोला गाँव जा रहे, फिर क्या करेंगे यहाँ, बिजली पानी सब कुछ ज्यादा ही मांग रहे हैं, किराया भी है उनका, इसलिए फिर मैं लोग निकले आए।
तो अब तो दिल्ली सरकार ने ये भी प्रावधान कर दिया है कि जो मकान मालिक है वो दो महीने के लिए किराया नहीं मांग सकते हैं, जो किराया है वो दिल्ली सरकार देगी। तो आप वापस घर जाने की सोच रहे हैं क्या?
अब सोचेंगे कि आप तो निकल चुके हैं, सोच रहे गाँव ही निकल जाएंगे। अब कुछ तो समाधान हो, मैं तो छोड़ रहे घर भी जाने दो, मैं तो दिल्ली छोड़ो कहीं तो छोड़ा, कहीं छोड़ने तैयार नहीं हो रहे ना ये सब। अब पुलिस वाले तो कहीं जाने नहीं दे रहे, कह रहे जहाँ हो तहीं बने रहो। अब बताओ इन बच्चों का कैसे रखूं मैं अपने।
तो कोरोना वायरस की जब इस तरीके से परेशानी आई है, महामारी है, तो उसमें संक्रमण का खतरा, इसलिए आप लोगों से ऐसे बोला जा रहा है कि जहां है वहीं पर रहें। तो ऐसे में जो आप लोगों का यहाँ दिल्ली में घर था, क्या वहीं पर वापस जाने का विचार कर रहे हैं? क्या मकान मालिक से बात की है?
छोड़ दोगे तो उधर ही पहुंच जाएंगे वापस में, मैं और क्या करेंगे, और क्या करेंगे, क्यों नहीं रखेगा,
मकान उसी मकान में मकान मालिक रख लेगा वापस?
हाथ पर जोड़ेंगे उसके और
और क्या करेंगे।
क्या
हाथ पर जोड़ेंगे मकान मालिक के, जब भाई काम चालू हो जाएगा तब दे देंगे तुम्हारा पैसा, नहीं मानेगा तो, क्योंकि अब कोई कहीं ना कहीं तो गुजारना ही है दिन, यूपी जा नहीं सकते, कम से कम वहीं दिल्ली में ही समाधान हो जाए समस्या का।
आप अपना सारा सामान वामान लेकर आ गए थे?
नहीं नहीं, हमारा सारा कुछ सामान वहीं पे है, कम से कम पचास एक हज़ार रुपये का सामान हमारे कमरे में है।
ऐसी कोई दिक्कत नहीं, सामान हमारा सब वहीं पे है। बस हम कुछ कुछ बिजे हैं, हम कुछ दिन के लिए जा रहे थे, जैसे ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाता हम वापस दिल्ली आते, इसलिए।
लेकिन सर ऐसी मजबूरी क्या हुई थी, क्या उसी घर में रह नहीं सकते थे किराए पर ही? गांव जाना क्यों जरूरी है?
देखो मैडम, मजबूरी तो ये है कि देखो सारी चीज़ रेफर, सारी चीज़ रेफर करती है काम धंधे पे। काम धंधा चले तो आदमी के पास पैसा आए, परिवार का खर्चा चलाए।
क्या काम करते थे आप?
मजदूरी करते हैं, जब काम नहीं चलेगा तो खर्चा कहाँ से चलाएंगे? काम चले या ना चले, खर्चे तो चलने ही चलने हैं। अब उधार भी लें तो किस बंदे से उधार लें, कितना उधार लें, वो भी कहेगा भैया हम कर नहीं रहे हैं तो कहाँ से देंगे पैसे।
शेल्टर होम में किस तरह, शेल्टर होम में किस तरह की व्यवस्था है?
यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी व्यवस्था है।
खाने पीने, खाने पीने को क्या आप लोगों को वक्त से मिल रहा है?
खाने खाने पीने के लिए इन लोगों ने बोला था पर हमने लिया नहीं, हम पहले ही खा पी रखे थे खाना। शाम को खाया, ये लोगों ने बोला भाई साहब खाना पीना खाओगे तो ऐसी कोई दिक्कत, हमने कुछ नहीं लिया यहाँ के।
व्यवस्था कैसी है, यानी खाना मिल रहा है आपको?
हाँ, खाना यहाँ पर मिल रहा है, व्यवस्था ठीक ही है यहाँ के। यहाँ पर आके पूछे भैया भी रात में बहुत बार आए हैं, पूछे खाना उना के लिए, हम लोग बोले भैया खाना हम लोग खा के आए, क्योंकि इससे ज़्यादा हम लोग खाना लेके बर्बाद तो नहीं कर सकते हैं, जितना हम लोग के खाना रहेगा उतना ही खा सकते हैं। यहाँ का व्यवस्था सारा ठीक ही है।
दिल्ली सरकार के कई स्कूलों को शेल्टर होम में तब्दील कर दिया गया है और यहाँ पर दिल्ली सरकार के ही कई वॉलंटियर्स जो हैं वो काम कर रहे हैं। ऐसे ही शख्स इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, आइए बात करते हैं। आकाश जी, फिलहाल जिस स्कूल में हम लोग मौजूद हैं यहाँ पर कितने जो लोग हैं, जो कितने माइग्रेंट लेबरर्स हैं वो फिलहाल यहाँ पर, अ, मौजूद हैं?
अभी हम लोगों के पास जो हेड काउंट था, आ, हम लोगों ने जो आइडिया, हम लोगों ने जो रफली आइडिया लगाया था वो 150 अप्रॉक्स बेड हम लोगों ने अवेलेबिलिटी करने का सोचा था, बट हमारे पास आ, उसके ज़्यादा, हमारी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा लोग हमारे पास आए और 168 का मेरे पास काउंट था रात को 12 बजे तक। फिर रात को 1 बजे भी हमारे पास 10 लोग और आए, पुलिस वाले जो हमारे दिल्ली पुलिस के कर्मचारी हैं वो लोग हेल्प कर रहे हैं ऐसे लोगों की, और वो लोग उन लोगों को लेके आए यहाँ पे शेल्टर होम पे। Not only this shelter home, बाकी भी दिल्ली में जितने भी शेल्टर होम है दिल्ली पुलिस उनको अवेयर भी कर रही है और उनको उस जगह पर छोड़ रही है। हर जो भी यहाँ पे माइग्रेंट्स आ रहे हैं उनको हम यही अवेयर कर रहे हैं कि प्लीज़ जब तक फोर्टीन तक, जब तक हमारे पीएम ने बोला हुआ है कि मतलब लॉकडाउन है भारत, तो आप लोग यहाँ स्टे कर सकते हैं। यहाँ पे फूड की फैसिलिटी, मतलब वॉशरूम वगैरह, everything we are providing to them.
अ, खाने की व्यवस्था किस तरीके से, कितने कुक्स वगैरह आपने रखे हैं, क्योंकि इतने सारे लोगों के लिए खाना बनाना भी एक चुनौती है, किस तरीके से यहाँ पर काम हो रहा है?
मैम देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल बताना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पर खाना हम लोग कुक नहीं कर सकते, दिस इज स्कूल, क्योंकि कोई भी फ्लेमेबल वर्क नहीं हो सकता है। तो हम लोग ने क्या करा है, जो लोग मिड डे मील हम लोगों को प्रोवाइड करते थे इन गवर्नमेंट स्कूल्स में, दिल्ली में सभी जगह मिड डे मील सब लोग प्रोवाइड करवाते हैं, तो जो, जो लोग मिड डे मील हम लोगों को, जो वेंडर्स हम लोगों को प्रोवाइड कराते थे, उन्हीं लोगों से ही हम लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि इन लोगों का आफ्टरनून का लंच एंड डिनर हम लोग प्रोवाइड करवा रहे हैं। मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के लिए हम लोग इनको फ्रूट्स वगैरह दे रहे हैं और कुछ सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह दे रहे हैं। दूध वगैरह बच्चों के लिए अभी हाफ एन आवर में शायद अभी मेरी बात हो चुकी है, हाफ एन आवर में हम लोगों ने 10 लीटर दूध मंगवाया। जो छोटे बच्चे हैं, जैसा आपने अभी पहले देखा भी होगा, 4-5 साल के हमारे पास 10-12 लोग बच्चे हैं जो उन लोगों को दूध वगैरह प्रोवाइड करा रहे हैं मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट। तो यहाँ पर कुक नहीं करेंगे क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल है, तो हम लोग मिड डे मील के उस पर हैं डिपेंडेंट।
हमारे साथ इस वक्त मध्य प्रदेश के कई मजदूर हैं, कई लोग हैं जो अपने गांव के लिए रवाना ज़रूर हुए थे, लेकिन अब उन्हें अफसोस इस बात का है कि वो लॉकडाउन में आखिर अपने मालिक का घर छोड़कर क्यों निकले। वहाँ पर वो लोग जो प्लास्टर का काम है वो किया करते थे। जब सारी बसेस इनको मिलना बंद हो गई हैं, लंबा और पैदल का सफ़र इनको करना पड़ रहा है, तो अब जो ये मजदूर हैं अफसोस कर रहे हैं कि आखिर ये लोग वहाँ से क्यों निकले और अब चाहते हैं कि दिल्ली में ही जिस जगह से ये लोग आए थे कम से कम इन्हें वहाँ तक पहुँचा दिया जाए।
अब हम परेशानी है, हमखे बस नहीं मिलती है, हम कहाँ मध्य प्रदेश दूर है, दमोह जिला बहुत दूर है यहाँ से।
नरेला से यहाँ तक आप लोग पैदल आए थे?
हाँ पैदल आए। ट्रक, एक ट्रक मिल गया तो ट्रक में आए, वहाँ से कोई बाहर नहीं मिला, वहाँ से नहीं पैदल आए। हम छोटे छोटे बच्चे अब कहाँ लेके जाएं।
अच्छा, बसेस चल रही थी इसलिए आ गए। ऐसा नहीं है कि मालिक ने आप लोगों को निकाल दिया था?
नहीं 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 निकाला है, मालिक ने नहीं निकाला है, नहीं निकाला है।
मालिक के यहाँ पर आप लोग वहीं उनके घर के आसपास ही रुके हुए थे या उनके घर पर ही क्वार्टर वाटर मिला हुआ था?
उनकी कंपनी बन रही है, कंपनी बन रही है, उस कंपनी में है हम।
मजबूरी है कि खाने के लिए नहीं रह गया मेरे पास, पैसा भी नहीं है, इसलिए मैं क्या करूँगा। मैं बच्चे लोग की वजह से लोग खिलाऊं पिलाऊंगा। मैं मजदूरी करता था और क्या।
ये बच्चा कित, कितने महीने का है आपके पास?
ये डेढ़ साल का बच्चा है।
रात में हम लोग आए थे तो यहाँ पे दे दिए थे, दो भाई साहब थे, उनने दूध दिए थे, बिस्कुट दिए थे, तो ले रखे थे तो खा लिया था बच्चे ने। अभी यहाँ पे हम लोग कह रहे हैं ये अंकल जी इधर भेज दिए, फिर वहाँ से लौट के आए, फिर इधर, इधर से इधर रात से चक्कर काट रहे हैं, सड़कों पे रात गुजार रहे हैं हम लोग।
तो देखिए, कई ऐसे लोग हैं जो डेली बेसिस पर काम करते हैं और दिहाड़ी का काम है, ये दिहाड़ी मजदूर हैं, छोटा सा बच्चा भी है। जब काम ख़त्म हो गया है, काम नहीं बचा है, तो ऐसे में उनके पास इतना पानी नहीं है, इतना राशन नहीं है कि वो पूरे महीना काट सकें। लिहाजा कई लोगों ने अपना घर छोड़ दिया है, जिनमें से कुछ लोग ये भी हैं जिनका किराया का घर था और अब अपने गाँव जाना चाहते हैं। लेकिन परेशानी यहाँ पर यह है कि कल जिस तरह से दो दिन पहले क्राउड आनंद विहार में जमा हुआ, उसको देखते हुए पुलिस ने प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए हैं, बैरिकेड लगा दिए हैं। लिहाजा अब किसी को भी इस बैरिकेड को क्रॉस करने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। कैमरा पर्सन मनोज अधिकारी के साथ अजातिका सिंह, ABP News, दिल्ली।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।
मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूं।
प्रधानमंत्री सीरीज 2 शनिवार रात 10 बजे।